Hindustan में बेटी की सुरक्षा होना चाहिए, क्योंकि बेटी के नाम से ये देश जाना जाता है। और मध्य प्रदेश सरकार ने अच्छा निर्णय लिया है कि love jihad पर हम कठोर कानून बना रहे हैं। कानून और सख्त बने और सक्रिय बने। अभी पांच साल का सजा का प्रावधान है, मैंने उसमें कहा कि दस साल की सजा का प्रावधान रखो। अपराधी को डर लगना चाहिए। कहीं ना कहीं इसमें Pakistan के और ISI के एजेंट जुड़े हैं, कट्टरपंथी मुसलमान जुड़े हैं, जो sita को फंसाकर रुबिया बनाने का षड्यंत्र रचते हैं और रुबिया तक ही नहीं, पर बाद में उस बेटी के साथ जो है घिनौना कृत्य करते हैं, फोटो खींचकर उसको ब्लैकमेल करते हैं, सामूहिक दुष्कर्म का शिकार बनाया जाता है, बाद में बेटी की हत्या कर दी जाती है, मार दी जाती है। तो बेटी की हत्या तो Hindustan और मध्य प्रदेश पसंद नहीं करेगा। जिनको जिसमें लव दिखता है उनको तक ठीक है, पर जिहाद को भी देखो, कब तक हम sita को रुबिया बनने देंगे और कब तक sita को मरने देंगे। अब बेटी की सुरक्षा का सम्मान Hindustan को और मध्य प्रदेश को करना चाहिए। केवल लव अगर है तो वो Nargis और sunil dutt के बीच में था। ऐसा प्यार दिखाओ मुझे, ऐसी कितनी Nargis sunil dutt के साथ ब्याही गई, जरा बताइए मेरे महापुरुषों। केवल हिंदू बेटियों को फेसबुक पर नाम बदलकर उन्हें मुसलमान बनाओ, उनसे निकाह करो और बाद में उनकी कूख को उजाड़ दो और मार डालो, ये अब पसंद नहीं हो। मध्य प्रदेश में शिवराज जी की सरकार ने love jihad पर एक कानून बनाने का निर्णय लिया है। उस कानून के संदर्भ में आज शायद होम मिनिस्टर साहब ने कुछ ब्रीफिंग भी दी है, लेकिन ये कानून और सख्त होने की आवश्यकता है। कानून को हम सात साल से ऊपर की सजा के प्रावधानों पर विचार करेंगे और साथ में जिन बेटियों को लोभ, प्रलोभन या डरा धमकाकर धर्मांतरण किया जाता है, ऐसे लोगों पर धर्मांतरण की कार्रवाई के साथ अपहरण और लूट और इस तरह के प्रकरण भी पंजीबद्ध हों। साथ में उनके जो सहयोगी जिनकी मदद से लड़की को बहलाया फुसलाया जाता है, डराया धमकाया जाता है, ऐसे सहयोगियों के खिलाफ भी अपराध प्रकरण पंजीबद्ध हों। अगर बेटी के साथ सामूहिक दुष्कृत्य या बलात्कार होता है तो वो प्रकरण हो, और हत्या होती है तो हत्या के मामले दर्ज हों। और जिसके घर में बेटी या बेटे का जन्म हुआ है तो ये तो निश्चित रूप से कि उस माँ बाप को तो जानकारी होना चाहिए कि मेरा बेटी मैंने पाल पोस कर बड़ा किया, मैंने उसकी एजुकेशन दी, आखिर वो किस धर्म में किस बेटा से शादी कर रही है, वो आदमी कौन है। और इस तरह के धर्मांतरण पर कहीं ना कहीं रोक लगना चाहिए।